इस वीडियो में बताई गई सारी जानकारी पब्लिक प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध है। इसमें ऐसी कोई जानकारी नहीं दी गई है जिससे हमारे सुरक्षा बलों की गोपनीयता भंग होती है। Defence Detective सेना का सम्मान करता है और उन्हीं जानकारियों के आधार पर काम करता है जो सार्वजनिक रूप से मौजूद हैं।
क्या रूस के पास अब जंग लड़ने के लिए सैनिक नहीं बचे हैं? बिना फौजी कैसे यूक्रेन से लड़ पाएगा रूस? क्यों रूस दुनिया भर के देशों से अपनी फौज में लड़ाके भर्ती कर रहा है? यह लड़ाई में रूस के कमजोर पड़ने की निशानी है या फिर पुतिन की कोई नई स्ट्रैटेजी है? नमस्कार दोस्तों, Defence Detective के एक और नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। दोस्तों, हम सब जानते हैं कि रूस और यूक्रेन के बीच चल रही लड़ाई खत्म होने का नाम नहीं ले रही। दोनों देश एक दूसरे के आमने सामने डटे हुए हैं। यूक्रेन पर भारी पड़ने के बावजूद भी रूस अब तक हरा नहीं पाया है, क्योंकि इसके पीछे अमेरिका है और वेस्टर्न कंट्रीज हैं, वो सब मिलकर यूक्रेन को सपोर्ट कर रही हैं, पैसे भी दे रही हैं, हथियार भी दे रही हैं। लेकिन एक देश है नॉर्थ कोरिया जिससे उसको सपोर्ट मिल रहा है रूस को। चीन भी चोरी छुपे उसकी मदद कर ही रहा है। कुल मिलाकर दो साल से ज्यादा ये लड़ाई अब तक खिंच चुकी है, लेकिन अब तक किसी भी नतीजे पर नहीं पहुंची है। जाहिर है दोनों देशों को इसका भारी नुकसान उठाना पड़ रहा है। अब दुनिया भर में यह खबर जोर पकड़ने लगी है कि रूस ने दूसरे देशों के लोगों को, जवानों को अपनी सेना में भर्ती करने का अभियान जो है उसे तेज कर दिया। तो सवाल ये उठता है, क्या अब रूस विदेशी लड़ाकों के दम पर यूक्रेन से लड़ेगा? और क्या वजह है कि पुतिन अपने देश के बजाय विदेशियों को यूक्रेन की जंग में भेज रहे हैं?
रूस यूक्रेन से जंग के लिए अफ्रीकन्स को रिक्रूट कर रहा है। The Washington times की खबर 10 जून की है। लिखा है, रूस ने यूक्रेन में लड़ने के लिए अफ्रीकियों की भर्ती तेज कर दी है। ऐसी ही खबर न्यू वॉइस ऑफ यूक्रेन ने भी छापी है। लिखा है, रूस ने यूक्रेन में लड़ने के लिए अफ्रीकियों की भर्ती बढ़ा दी है। जापान टाइम्स ने तो यहां तक लिख दिया कि रूस युवा अफ्रीकियों को मरने के लिए यूक्रेन की जंग में भेज रहा है। यूक्रेन के न्यूज़पेपर द कीव इंडिपेंडेंट ने भी कुछ ऐसी ही खबर पब्लिश की है। इसमें उसने मिलिट्री इंटेलिजेंस का हवाला भी दिया है। यह है वो यूक्रेन की मिलिट्री इंटेलिजेंस की रिपोर्ट। इस रिपोर्ट में बताया गया है कि रूस ने African countries से अपनी सेना में बहाली तेज कर दी है। इन देशों में Rwanda, Burundi, Congo और Uganda शामिल हैं। इस रिपोर्ट के मुताबिक रूस अपनी सेना में भर्ती के लिए बॉन्ड साइन करवा रहा है और इसके एवज में हर लड़ाके को $2000 साइन अप बोनस के, हर महीने $2,200 का वेतन और रूस का पासपोर्ट देने का ऑफर दिया जा रहा है।
सवाल उठता है कि क्यों क्यों रूस को अपनी सेना में विदेशी लड़ाके चाहिए? क्या इसके लिए रूस में कोई कानून है या फिर ये सेना में विदेशियों की भर्ती कहीं ऐसा तो नहीं है कि अवैध तरीके से की जा रही है, इलीगली की जा रही है।
सबसे पहली बात यह कि रूस ने कोई पहली बार विदेशी लड़ाकों को अपनी सेना के लिए रिक्रूट नहीं किया है। पोलैंड की राजधानी Warsaw based think tank Centre for Eastern Studies ने तो इसे लेकर 20 फरवरी 2024 को अपनी एक रिपोर्ट भी पब्लिश की है। यह रिपोर्ट बता रही है कि रूसी सेना में विदेशियों की बहाली को लेकर साल उन्नीस सौ अट्ठानवे में ही कानून बनाया गया था। On military obligation and military service और मिलिट्री सर्विस रेगुलेशंस कानून को 16 दिसंबर 1999 को राष्ट्रपति की मंजूरी भी मिल गई थी। इसके मुताबिक किसी भी देश का 18 से 30 साल का शख्स 5 साल के लिए आर्मी और नेवी के प्राइवेट और नॉन कमीशन पोस्ट के लिए कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है, लेकिन तब इसके लिए रशियन लैंग्वेज जरूरी थी। लेकिन जब यूक्रेन के साथ लड़ाई छिड़ी तो रूस ने अपने इस कानून में ढील देने का फैसला किया। इसमें अपर एज लिमिट हटा ली गई, यानी अब 30 साल से ऊपर के भी विदेशी रूस की सेना में भर्ती हो सकते थे। इसके साथ ही रशियन लैंग्वेज की बाध्यता भी खत्म कर दी गई।
यानी कानूनी रूप से रूस कुछ भी गलत नहीं कर रहा है। और अगर आपको ये भी बता दूं कि दुनिया के कई देश अपनी सेना में दूसरे देशों के लोगों की भर्ती करते हैं। बहरीन की सेना में अरब देशों के साथ साथ पाकिस्तानी भी भरे हुए हैं। बेल्जियम की सेना में यूरोपियन यूनियन के किसी भी देश का नागरिक शामिल हो सकता है। डेनमार्क भी ईयू देशों के लोगों को अपनी सेना में भर्ती करता रहता है। भारत की बात कर लीजिए, भारतीय सेना में नेपाल के भी नागरिक भर्ती होते हैं। तो बात रूस की सेना में विदेशियों की भर्ती की नहीं, बात है कि रूस इतने बड़े पैमाने पर और इतनी जल्दबाजी में विदेशी लड़ाकों को अपनी फौज में क्यों भर रहा है।
रूस यूक्रेन युद्ध को शुरू हुए दो साल से भी ज्यादा का वक्त बीत चुका है और हालात रूस के भी अच्छे नहीं हैं। रूस की तरफ से तो अब तक कोई ऑफिशियल डेटा सामने नहीं आया है, लेकिन यूक्रेन का दावा है, अगर इस दावे को सच माना जाए तो, कि अब तक लड़ाई में रूस के 7,902 टैंक तबाह हो चुके हैं, 15,000 से ज्यादा आर्मर्ड फाइटिंग व्हीकल्स और 13,000 से ज्यादा आर्टिलरी सिस्टम बर्बाद हो गए हैं। तीन सौ उनसठ प्लेन, 326 हेलीकॉप्टर, 11,000 से ज्यादा यूएवी समेत लड़ाई में इस्तेमाल होने वाली बहुत सारी चीजें और इक्विपमेंट्स नष्ट हो गए हैं। लेकिन इसमें सबसे नीचे बताया गया है कि अब तक लड़ाई में तकरीबन बावन हजार से ज्यादा रशियन फौजी मारे जा चुके हैं। बीबीसी ने भी 17 अप्रैल को अपनी खबर में दावा किया था कि इस लड़ाई में पचास हजार से ज्यादा रूसी सैनिकों की मौत हो चुकी है, लेकिन फ्रांस के मुताबिक यह संख्या डेढ़ लाख के आसपास की है। वहीं यूरो न्यूज ने यूनाइटेड किंगडम की डिफेंस मिनिस्ट्री के हवाले से 3 मार्च को छापी अपनी खबर में बताया था कि पिछले दो साल से जारी जंग में रूस को साढ़े तीन लाख से भी ज्यादा सैनिकों का नुकसान उठाना पड़ा है। इनमें मारे गए सैनिकों के साथ-साथ घायल सैनिक भी शामिल हैं।
देखिए, अगर ये आंकड़े सही हैं तो रूस हर दिन लगभग नौ सौ तिरासी सैनिकों को खो रहा है और इतनी बड़ी तादाद में सैनिकों का कम होना जाहिर तौर पर लड़ाई पर असर डालेगा और रूस की पोजीशन को कमजोर करेगा। ऐसे में रूस को अपने देश ही नहीं, विदेश से भी लोगों को फौज में भर्ती करना पड़ रहा है। अब एक और सवाल यहां पर उठता है। सवाल ये कि रूस अफ्रीकी देशों से ही रिक्रूटमेंट क्यों कर रहा है? अगर आप ये सोच रहे हैं तो आप गलत हैं, उसकी वजह बताऊंगा, आ, लेकिन पहले आपको बताता हूं कि पुतिन क्यों अफ्रीकियों को ही अपनी सेना के लिए प्रेफरेंस दे रहे हैं।
सबसे बड़ी वजह है अफ्रीका में रूस का होल्ड। रूस की प्राइवेट आर्मी वैगनार ग्रुप सालों से अफ्रीकी देशों के लोगों को अपनी सेना में भर्ती कर रहा है, लेकिन प्रिगोजिन के बाद रशियन गवर्नमेंट ने खुद ही अफ्रीकियों की भर्ती शुरू कर दी। यह भर्ती वैगनर ग्रुप में ना होकर सीधे Russian army में की जा रही है। इन अफ्रीकी देशों में सोमालिया भी शामिल है। यूरो न्यूज की 4 जून की इस खबर को देखिए, लिखा है पुतिन ने उस डिक्री पर साइन कर दिया जिसमें विदेशी लड़ाकों को रूस की नागरिकता देने का प्रस्ताव दिया गया है।
और जैसा कि मैंने पहले बताया कि रूस इन लोगों को न केवल अपनी सेना में भर्ती होने और यूक्रेन के खिलाफ लड़ने के लिए मोटा पैसा दे रहा है, बल्कि वो इन लोगों को अपनी नागरिकता देने का भी वादा कर रहा है, वो उनको रशियन बना रहा है। अब इसमें एक और ज़रूरी बात है, वो ये कि ऐसा नहीं है कि रूस केवल कानूनी रूप से ही अपनी सेना में विदेशियों की भर्ती कर रहा है, उस पर ऐसे भी आरोप लग रहे हैं कि वो जबरन, गौर कीजिएगा, जबरन दूसरे देश के लोगों को यूक्रेन के फ्रंट पर भेज रहा है।
जापान टाइम्स की खबर बता रही है कि रूस ने अपने यहाँ काम करने वाले हजारों प्रवासी मजदूरों और स्टूडेंट्स को जबरदस्ती लड़ाई के मैदान में भेज दिया। इसके लिए रूस इन प्रवासियों के वीजा एक्सटेंडेड नहीं करता और उन्हें डिपोर्ट की धमकी देता है। अफ्रीकी अखबार सहारा रिपोर्टर ने भी ऐसी ही खबर पब्लिश की थी। इतना ही नहीं, रूस ने अपनी जेल के कैदियों को भी लड़ाई में झोंक दिया है। गंभीर अपराधों में बंद कैदियों को रिहाई और पैसे का लालच देकर लड़ाई में शामिल करा लिया गया है। कई रिपोर्ट्स तो ये बता रही हैं कि फ्रंट से लौटने के बाद कई अपराधियों ने फिर से अपराध करने शुरू कर दिए।
अब मैं आपको बताता हूं कि क्या रूस केवल African कंट्रीज से ही लोगों को अपनी सेना में भर्ती कर रहा है? जी नहीं, रूस की सेना में ना केवल African कंट्रीज से बल्कि बड़े पैमाने पर एशियाई देशों, यहां तक कि लैटिन अमेरिका के देशों के लोग भी शामिल हैं। हाँ, इनमें ज्यादातर की भर्ती को लेकर रूस जो है वो सवालों के घेरे में।
पिछले साल कई भारतीयों के रूस की सेना में शामिल होने की खबरें चर्चा में थी। आरोप लग रहे थे कि उन्हें नौकरी का लालच देकर रूस बुलाया गया था और जबरदस्ती लड़ाई के मैदान में भेज दिया गया। हरियाणा और पंजाब के सात लड़के तो रूस घूमने गए थे, लेकिन उन्हें भी ट्रैप करके फ्रंट पर भेज दिया गया। रूस की सेना के लिए जबरदस्ती लड़ने वाले लड़ाकों की हालत खराब हो चुकी थी। वो वीडियो बना बनाकर भारत से मदद मांग रहे थे। बवाल मचा तो भारत का विदेश मंत्रालय सक्रिय हुआ और फिर कईयों की वापसी कराई गई। हालांकि तब तक हैदराबाद के एक लड़के की तो लड़ाई के दौरान मौत भी हो चुकी थी। भारत के अलावा करीब पंद्रह हजार नेपालियों को रूसी सेना में भर्ती किए जाने का भी दावा किया जा रहा है। भारत की तरह श्रीलंका के युवाओं को अच्छी नौकरी का झांसा देकर रूस की सेना में भर्ती करा दिया गया है। नेपाल और श्रीलंका दोनों ने अपने नागरिकों की सुरक्षित वापसी को लेकर रूसी सरकार से अपील भी की थी।
रूस ने तो क्यूबा के लोगों को भी अपनी सेना में भर्ती किया है। वजह साफ है कि रूस इस जंग को जितना आसान समझ रहा था, हकीकत में ये जंग उतनी है नहीं आसान। रूस को हर तरह से नुकसान उठाना पड़ रहा है। हथियार, गोला बारूद और दूसरे सामान की कमी तो वो पूरे पूरी कर लेता है, लेकिन फौजियों की कमी उसके लिए मुसीबत बन रही है। ऐसी रिपोर्ट्स देखने, पढ़ने और समझने के बाद यही वजह है कि वो ना केवल रूस में बल्कि दुनिया के कई देशों से अपनी सेना में लोगों को भर्ती कर रहा है। इसके लिए मोटा पैसा और अपना जो सिटीजनशिप ऑफर है वो भी कर रहा है। लेकिन दोस्तों, यहां पर एक और बात मैं आपको बताता हूं कि 2022 में यूक्रेन के प्रेसिडेंट ने विदेशी लड़ाकों को यूक्रेन आकर रूस के खिलाफ लड़ाई लड़ने की अपील की थी। इसी साल यूक्रेन ने भी अपने नेशनल गार्ड्स में वॉलंटरली विदेशियों की भर्ती शुरू कर दी है और अभी 20,000 से भी ज्यादा विदेशी यूक्रेन की फौज के साथ रशिया से लड़ रहे हैं। साफ है कि जंग ना तो यूक्रेन के लिए आसान है, ना ही रूस के लिए आसान है। और ये भी कि ये जंग जितनी लंबी खींचेगी, दोनों देशों के लिए इसे लड़ते रहना उतना ही मुश्किल होता जाएगा। साथ ही ये जंग पूरी दुनिया के लिए भी नुकसानदायक साबित हो रही है। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, शेयर करिए, ताकि आप तक ऑथेंटिक जानकारी पहुंचे, जिसका इस्तेमाल आप आगे कहीं बैठे हैं, दोस्तों के साथ बैठे हैं, कहीं लोगों के साथ बैठे हैं, तो वहाँ पर ये जानकारी आप शेयर कर सकते हैं, ऑथेंटिक जानकारी। और साथ ही एक अनुरोध और भी है कि अगर आप में से किसी ने Defence Detective को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई सब्सक्राइब करिए। ऐसे वीडियोस के लिए, अ, बड़ी मेहनत करनी पड़ती है और आप तक लेकर आना पड़ता है। और साथ ही बेल आइकॉन ज़रूर दबाइएगा सब्सक्रिप्शन के बाद, क्योंकि तभी आपको हमारे हर वीडियो के अपलोड की जानकारी आपके फ़ोन में नोटिफिकेशन के तौर पर मिल जाएगी। जल्द मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।